वैसे तो Hyundai India की अभी तक किसी भी गाड़ी को ग्लोबल एनकैप में फोर और फाइव स्टार रेटिंग नहीं मिली है, बट एक खुशखबरी ये है कि अभी Hyundai ने अपनी सभी गाड़ियों में कुछ Safety Features को स्टैंडर्डाइज कर दिया है। अगर आप बात करें Aura, Nios, i20, Venue और Creta की, तो इनमें दो Safety Features उन्होंने ऐड ऑन किए हैं। पहला है थ्री पॉइंट सीट बेल्ट और दूसरा रियर सीट में Adjustable Headrests. इसी के साथ Venue और Creta में दो नए फीचर्स ऐड किए हैं। रियर सीट में आपको टू स्टेप का रिक्लाइन मिल जाएगा और 60:40 का स्प्लिट मिल जाएगा। तो ये दोनों Safety Features नहीं है, बट आप बोल सकते हो कि यूटिलिटी फीचर्स ये ऐड ऑन किए हैं दोनों गाड़ियों में। 60:40 स्प्लिट से क्या होगा कि आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाएगी कि आप अपने लगेज के साथ साथ एक एक्स्ट्रा पर्सन को भी वहाँ पे बिठा सकते हो। तो ये अच्छी बात है कि Hyundai ने अपनी सभी गाड़ियों में ये Safety Features को स्टैंडर्डाइज किया है, लेकिन अभी भी एक फीचर मिसिंग है जो है कर्टन एयरबैग्स का। तो अगर आप बात करो Creta, वरना और इसके ऊपर जितनी भी गाड़ियां हैं उन सब में कर्टन एयरबैग स्टैंडर्डाइज हैं, बट अगर आप बात करें Aura, Nios, i20 और Venue, इन गाड़ियों में अभी भी कर्टन एयरबैग स्टैंडर्डाइज नहीं है। तो देखना ये है कि क्या गवर्नमेंट जब इस रूल को मैंडेट करेगी तभी Hyundai उसमें ऐड करेगी या फिर प्रोएक्टिवली ऐड ऑन करेगी। तो Hyundai ने ये Safety फीचर सिर्फ इन्हीं गाड़ियों में अपडेट किए हैं क्योंकि इन्हीं में ये सारे फीचर्स मिसिंग थे। इसके ऊपर जो भी गाड़ी आती है जैसे न्यूली लॉन्च वरना, अल्कज़ार, टूसो, कोना, आयोनिक फाइव, तो इन सब में तो ऑलरेडी बेसिक और एडवांस फीचर स्टैंडर्ड है। और इसके अलावा भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।